हेलो प्यारे बच्चों, मैं हूं आपका भैया ऋषभ सिंह और आप सभी देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Rishi S Classes। और आज के इस वीडियो में हम लेकर आ चुके हैं जो सभी यूनिवर्सिटियों के द्वारा अपने 2023 में BSc 1st semester के एग्जामिनेशन को कराए जा रहे हैं, उसमें ही एक और यूनिवर्सिटी द्वारा अपने मैथमेटिक्स का जो हमारा पेपर है Differential calculus and integral calculus, उसके एग्जामिनेशन को करा लिया गया है। और इस वीडियो में हम उसी यूनिवर्सिटी के question paper पर बात करेंगे कि किस प्रकार के क्वेश्चन आप सभी के एग्जाम में भी देखने को मिल सकते हैं। तो चलिए अपने इस लेक्चर की शुरुआत करते हैं। लेकिन अगर आप सब इस चैनल पर पहली बार आए होंगे तो जरूर नीचे दिए हुए रेड बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिएगा, जिससे हम आप सभी के तैयारी को सबसे बेहतर बना सकें। ठीक है, चलिए इस वीडियो की शुरुआत करने से पहले मैं आप सभी को बता देता हूं कि इस वीडियो में हम जिस यूनिवर्सिटी के question paper पर बात करने वाले हैं उसका नाम है PRSU यूनिवर्सिटी। ठीक है, और इसमें किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, क्या टाइमिंग है, इन सभी चीज़ों पर बात कर लेते हैं। इस question paper में हमें टोटल दो घंटे का समय दिया गया है और बोला गया है मैक्सिमम 75 नंबर के क्वेश्चंस को आप सभी को अटेम्प्ट करना रहेगा। ठीक है, इसमें हर अगर हम सब्जेक्टिव पैटर्न पर बात करते हैं किसी भी question paper पर, तो आप सभी बच्चों को पता ही है कि NEP के अकॉर्डिंग हमारे पास तीन सेक्शंस होंगे। एक सेक्शन ए होता है, दूसरा सेक्शन बी होता है और तीसरा हमारे पास सेक्शन सी होता है। ठीक है, तो सेक्शन ए में हमारे पास किस प्रकार क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, आइए बात कर लेते हैं। तो सेक्शन ए में हमारे पास बोला जा रहा है कि हमें टोटल तीन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना और हर क्वेश्चन पर हमें तीन नंबर दिए जाएंगे। इस प्रकार नौ नंबर के क्वेश्चंस को हमें सेक्शन ए से अटेम्प्ट करना रहेगा। ठीक है, <clears throat> ओके, तो चलिए यहाँ पर अब हम बात कर लेते हैं कि कैसे कैसे क्वेश्चंस आप सभी के सामने देखने को मिल सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन का जो हमारे पास पहला क्वेश्चन है, इसमें बोला जा रहा है कि define convergence of a series. ठीक है, कोई भी सीरीज कब कन्वर्जेंस होता है इसके बारे में यहाँ पर आपको डिफाइन करना है। आप लोग हमारे इनफाइनाइट सीरीज वाले लेक्चर्स को देखेंगे तो आपको इन चीज़ों के बारे में नॉलेज मिल जाएगा। अब बात करते हैं अपने बी नंबर के क्वेश्चन पर। बहुत ही ईजी, इतना ईजी क्वेश्चन आप सभी के एग्जाम में देखने को नहीं मिल सकता और यह यूनिवर्स यह और यह क्वेश्चन हर एक यूनिवर्सिटी में ज़रूर देखने को मिलने वाला है। वो भी क्या है कि x is equal to हमारे पास एक फंक्शन दिया गया है and y is equal to हमारे पास दूसरा फंक्शन दिया गया है। तब बोला जा रहा है कि डी टू वाई अपॉन में डी एक्स स्क्वायर का क्या वैल्यू होगा, इसके इसको हमें कैलकुलेट करना है। ठीक है, तो इसके बारे में यहाँ पर हमें चीज़ों पर बात करना रहेगा। अब बात करते हैं अपने तीसरे क्वेश्चन पर। तो यहाँ पर हम सॉरी बच्चों, यहाँ पर हमारे पास तीसरे क्वेश्चन में बोला जा रहा है कि find the radius of the curvature at a comma one of the curve, जहाँ पर हमारे पास कर्व क्या दिया गया है, A square y is equal to X cube minus A cube दिया गया है, ठीक है। तो इसका हमें क्या फाइंड आउट करना है, यहाँ पर हमें फाइंड आउट करना है रेडियस ऑफ द कर्वेचर, ठीक है, और किस पॉइंट पर, ए कामा वन पर हमें फाइंड आउट करना है। तो अगर आप रेडियस ऑफ द कर्वेचर वाले लेक्चर्स को अच्छे से पढ़े होंगे तो ये सारी चीज़ें आपको ईजिली हो जाएंगे। बहुत ही easy easy question section A में दिए जाते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर डी में अगर बात किया जाए तो यहाँ पर आप सभी के सामने दिखाई दे रहा होगा कि यहाँ पर हमसे बोला जा रहा है कि इफ ए वेक्टर हमारे पास दिया गया है जो कि आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, तो इस वेक्टर ए का हमें कर्ल ज्ञात करना है, ठीक है, कि कर्ल ऑफ वेक्टर ए क्या होता है इसके बारे में यहाँ पर हमें बताना है। ओके, सारी चीज़ें समझ में आ रही होंगी। अब बात करते हैं अपने ई नंबर के क्वेश्चन पर। तो यहाँ पर हमारे पास बीटा एंड गामा फंक्शन से एक क्वेश्चन पूछा जाता है जो कि <coughs> मोस्ट इंपॉर्टेंट है। वो क्या है, beta of m comma n is equal to gamma m into gamma n upon में गामा यम प्लस एन होता है, ठीक है। तो ये वैल्यू हमें कैलकुलेट करनी है। बहुत ही ईजी, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन आप सभी के सामने दिखाई दे रहा है, ठीक है, और ये हर यूनिवर्सिटी के क्वेश्चन में ज़रूर पूछा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर अभी इन सभी चीज़ों पर हमने बात कर लिया। सेक्शन ए में हमारे पास टोटल पाँच क्वेश्चन इस यूनिवर्सिटी के अकॉर्डिंग बोले गए हैं और टोटल हमें तीन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है, ठीक है। तो आप लोग सारी चीज़ों को अच्छे से पढ़ लीजिएगा। And most of the lectures आप सभी को ऑलरेडी अपलोड है। आप लोग चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन में जाएंगे तो वहां पर आपको सभी क्लासेस मिल जाएंगे। सभी क्लासेस को ज्वाइन करिए, आप सभी की तैयारी सबसे बेहतर बन जाएगी। एंड आप सभी के स्क्रीन पर हमारा WhatsApp number दिखाई दे रहा होगा। हम आप सभी के लिए पेड नोट्स को भी लॉन्च किए हैं। अगर आप अपने तैयारी को सबसे बेहतर बनाना चाहते हैं तो आप हमारे पेड नोट्स को भी परचेज कर सकते हैं। WhatsApp number पर मैसेज करिए, हमारी टीम आपसे कांटेक्ट करेगी और वहां पर आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा कि आप उन पेड नोट्स को कैसे परचेज कर सकते हैं, ठीक है। तो अब चलिए बात करते हैं अपने सेक्शन बी पर। हमारे पास सेक्शन बी में क्या बातें बोली जा रही हैं, ध्यान दीजिएगा। सेक्शन बी में हमारे पास आते हैं शॉर्ट आंसर टाइप के क्वेश्चन, ठीक है। तो सेक्शन बी में हमारे पास टोटल टोटल हमारे पास कितने क्वेश्चंस दिए जाएंगे, अगर यहाँ पर बात किया जाए तो टोटल हमें चार क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना रहेगा और हर क्वेश्चन पर हमें नौ नंबर के आ, हर क्वेश्चन पर हमें नौ नंबर दिए जाएंगे। तो इस प्रकार छत्तीस नंबर के क्वेश्चंस को हमें सेक्शन बी से अटेम्प्ट करना रहेगा, ठीक है। एंड यहाँ पर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हर एक यूनिवर्सिटी में ज़रूर पूछा जाने वाला है वो है रोलेज थ्योरम, ठीक है। ध्यान रखिएगा, मैं आप सभी को बता देता हूँ, पिछले year Rolle's theorem most of the universities के question paper में वेरी शॉर्ट आंसर में आया था, तो वहाँ पर हमें केवल स्टेटमेंट लिखना था। लेकिन इस बार रोलेज थ्योरम या तो आप सभी से शॉर्ट आंसर या तो लॉन्ग आंसर टाइप के क्वेश्चन में पूछा जाएगा, तो उसमें हमें स्टेटमेंट प्रूफ बताना रहेगा। एंड हो सकता है अगर यह लॉन्ग आंसर में आता है तो उसमें एक न्यूमेरिकल भी मेंशन हो, ठीक है।
तो रोलेस थ्योरम पर ऑलरेडी लेक्चर्स अपलोड हैं, उसे देख लीजिएगा, सारी चीज़ें समझ लीजिए, अच्छे से उनके एग्जाम्पल्स को कर लीजिए जो मैंने कराया है, आप सभी की तैयारी सबसे बेहतर बन जाएगी। ठीक है, अब बात करते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। यहाँ पर हमारे पास बोला जा रहा है कि एक सीक्वेंस दिया गया है, ठीक है, ए एन, तो हमें प्रूव करना है, क्या प्रूव करना है कि limit x tends to infinite of one minus one upon n is equal to one होता है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें एग्जाम्पल्स मैंने ऑलरेडी कराया है, आप लोग देख सकते हैं। एंड यहाँ पर ये वाला क्वेश्चन तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ऐसे क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं और बहुत ही इजी क्वेश्चंस भी होते हैं। ठीक है, हमें क्या करना है, एक यू का वैल्यू दिया गया है या फिर आप कह सकते हैं एक फंक्शन दिया गया है, ठीक है, और इसका हमें क्या क्या कैलकुलेट करना है, यहाँ पर डेल यू अपॉन में del x and del u upon में डेल वाई कैलकुलेट करना है। देन हमें एक्स और वाई से मल्टीप्लाई कर देना और इनका एडिशन करना है, तो यह वैल्यू जो होती है यह तीन के बराबर होती है। यह बात यहाँ से हमें चेकआउट करना है, ठीक है, या फिर मैं कहूँ यहाँ पर हमें प्रूव करना है। ठीक है, और यह बहुत ही ईजी क्वेश्चंस होते हैं, बस आपको एक बार ज़रूर प्रैक्टिस कर लेना चाहिए। ठीक है, <coughs> सॉरी, अब बात करते हैं अपने लिमिट ऑफ द सीक्वेंस के कुछ अलजेब्रा पर। ठीक है, और ऐसे क्वेश्चन जरूर आप सभी के एग्जाम में देखने को मिलने वाले हैं। यहाँ पर एक सीक्वेंस ए एन दिया गया है, दूसरा सीक्वेंस बी एन दिया गया है। तब हमें यहाँ पर बोला जा रहा है कि सीक्वेंस ए एन जो है उसका लिमिट जो है वह एल है, सीक्वेंस बी एन जो है उसका लिमिट यम है। तो हमें प्रूव करना है कि उस सीक्वेंस ए एन और बी एन का जो लिमिट होगा वह एल प्लस यम होता है। ये बात हमें यहाँ पर प्रूव करनी है। ठीक है, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि जो अलजेब्रा ऑफ लिमिट्स होते हैं उनसे क्वेश्चन पूछा जाता है। यहाँ पर तो एडिशन बोला गया है, कई जगहों पर मल्टीप्लिकेशन भी देखने को मिलेगा और कई जगहों पर सब्ट्रैक्शन भी देखने को मिलने वाला है। ठीक है, तो आप लोग इन्हें अच्छे से पढ़ लीजिएगा क्योंकि ऐसे क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं, चाहे वो वेरी शॉर्ट आंसर में ही क्यों ना हो, लेकिन पूछ लिए जाते हैं। ठीक है, अब बात करते हैं अपने यूनिट एट से एक दिए हुए क्वेश्चन पर, जहां पर आप सभी से बोला जाता है कि सो that this. ठीक है, अब ये दिस क्या है आप सभी के स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, मैं प्रोनाउंसिएट नहीं कर रहा हूं। ठीक है, यहां पर हमें कर्ल, ग्रेडियंट, इन सभी चीज़ों के बारे में नॉलेज होना चाहिए। क्रॉस वेक्टर क्या होता है, डॉट वेक्टर क्या होता है, I mean cross product and dot product क्या होता है, इन सभी चीज़ों के बारे में आपको ज़रूर से ज़रूर नॉलेज होना चाहिए। यूनिट एट के बारे में आपको ज़रूर पढ़ना चाहिए क्योंकि यूनिट एट आप सभी के मैथमेटिक्स में भी है और फिजिक्स में भी है। ठीक है, तो ये आपको कंपलसरी है कि यूनिट एट आप स्किप मत करिए। ठीक है, अब बात करते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। अगर अगले क्वेश्चन पर हम बात करते हैं तो यहाँ पर हमारे पास क्या बातें बोली जा रही हैं, ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ पर एफ नंबर के क्वेश्चन में क्या बात बोली जा रही है, ध्यान दीजिएगा। यहाँ पर बोला जा रहा है find the value of gamma half. ठीक है, और ये क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है कि वन बाई टू का अगर हम गामा निकालते हैं तो यहाँ पर हमारे पास क्या वैल्यू मिलता है। यह बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसे आप स्किप मत करिएगा। ठीक है, क्योंकि ये very short answer and short answer दोनों में पूछा जा सकता है। ठीक है, अब बात करते हैं जी नंबर के क्वेश्चन पर। एक बात ध्यान रखिएगा, अगर कोई भी क्वेश्चन किसी भी यूनिवर्सिटी के question paper में देखने को मिल रहा है तो वो आपके यूनिवर्सिटी के question paper में भी देखने को 99% चांसेस हैं, ठीक है, क्योंकि सिलेबस सेम है तो सिलेबस सेम है तो क्वेश्चंस भी सेम बनेंगे, ठीक है। तो अब यहाँ पर बात करते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। जी नंबर के क्वेश्चन में हमारे पास क्या बात बोली जा रही है कि हमारे पास L X plus M Y is equal to one दिया गया है, is normal of the para to the parabola हमारे पास y square is equal to a x a four a x दिया गया है। तो हमें प्रूव करना है, <clears throat> क्या प्रूव करना है कि a L cube plus two a L M square is equal to M square होता है, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन मतलब नॉर्मली तो नॉर्मल से है, ठीक है, तो नॉर्मल से है तो ऐसे क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं टेंजेंट एंड नॉर्मल से। अब बात करते हैं तो यहाँ पर अगर इस question paper में ध्यान से देखा जाए तो सेक्शन बी भी बहुत ज़्यादा टफ कोई दिया नहीं गया है। टोटल चार ही क्वेश्चन अटेम्प्ट करने थे, जबकि छः क्वेश्चन दिए गए हैं, छः से सात क्वेश्चन दिए गए हैं, तो आप आसानी से कर भी सकते हैं, ठीक है। अब बात किया जाए सेक्शन सी पर, तो सेक्शन सी में हमारे पास इस यूनिवर्सिटी के क्वेश्चन में क्या-क्या बातें बोली जा रही हैं ध्यान रखिएगा। सेक्शन सी में लॉन्ग आंसर टाइप के क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं एंड यहाँ पर हमसे बोला जाता है कि आपको टोटल दो क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं, जो कि हर क्वेश्चन पर पंद्रह नंबर मिलेगा। तो इस प्रकार तीस नंबर के क्वेश्चंस को आपको यहाँ से अटेम्प्ट करना रहेगा, ठीक है। <clears throat> एंड यहाँ पर ये वाले क्वेश्चंस तो बनेंगे ही सीरीज से। तो यहाँ पर हमारे पास जो सबसे पहला क्वेश्चन है वो बात बोला जा रहा है कि discuss the convergence of the following series. यहाँ पर एक सीरीज दिया गया है, ठीक है। इनफाइनाइट सीरीज वाले लेक्चर्स को आप लोग देखेंगे तो सारी चीज़ें आपको पता चल जाएंगी। यहाँ पर बोला जा रहा है कि हमारे पास एक सीरीज दिया गया है और इसमें हमें डिस्कशन करना है कि यह किस पर कन्वर्ज है, कैसे कन्वर्ज है, कौन से मेथड से कन्वर्ज है, इन सभी चीज़ों के बारे में यहाँ पर हमें बात करनी रहती है, ठीक है। तो आप लोग ज़रूर इनफाइनाइट सीरीज वाले लेक्चर्स को देख लीजिएगा, पूरा प्लेलिस्ट कंप्लीट कर लीजिए, जिससे आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है, आसानी से आप लोग अटेम्प्ट कर सकें। अब अगले क्वेश्चन पर बात करते हैं तो इसमें दो क्वेश्चंस बनाए गए हैं। सबसे पहला क्वेश्चन यह बनाया गया है <clears throat> कि हमारे पास एक फंक्शन दिया गया है, ठीक है, और मैंने इसी एग्जाम्पल को कराया भी था और मैंने कहा था कि ऐसे क्वेश्चंस आप सभी के एग्जाम में ज़रूर पूछे जाते हैं। और यहाँ पर बोला जा रहा है कि test the continuity of the function at x is equal to a, ठीक है, x is equal to a point पर हमें इस फंक्शन का कंटिन्यूटी टेस्ट करना है, ठीक है। <clears throat> तो ऐसे क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं और मैंने कराया भी है, ठीक है। एंड यहाँ पर ध्यान रखिएगा कंटिन्यूटी एंड लिमिट, ठीक है, ऑफ फंक्शन से क्वेश्चंस बनते हैं, तो इसे स्किप मत करिएगा, ठीक है, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन जरूर बनेंगे और हो सकता है यही क्वेश्चन आप सभी के एग्जाम में भी देखने को मिले। और ऐसे क्वेश्चंस को कैसे किया जाता है मैंने अपने लेक्चर्स में बताया है, तो आप लोग जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। <clears throat> अब बात करते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। यहाँ पर भी इस क्वेश्चन को भी मैंने कराया था, ठीक है। यहाँ पर बोला जा रहा है कि एक फंक्शन दिया गया है एफ ऑफ एक्स, जो कि आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। तो इसमें भी हमें क्या करना है, इसमें हमें इसकी डिफरेंशिएबिलिटी पर बात करना है। अभी तक हमने कंटिन्यूटी को देखा था, अब यहाँ पर डिफरेंशिएबिलिटी पर बात करना है। तो डिफरेंशिएबिलिटी वाले लेक्चर्स में भी मैंने इन चीज़ों पर बात किया है, आप लोग जाकर चेकआउट कर सकते हैं। उसके बाद हमारे पास यहाँ पर एक और अच्छा क्वेश्चन बन रहा है, प्रूव दैट। अगला क्वेश्चन हमारे पास है कि एक आ, फंक्शन दिया गया है, ऐसे मैं कह सकता हूँ, जो फंक्शन आप सभी के स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, ठीक है। उसका हमें क्या करना है, limit n tends to n infinite पर वैल्यू कैलकुलेट करना और प्रूव करना है कि वह थ्री बाई एट होता है। और ये क्वेश्चंस बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इन सभी क्वेश्चंस के लगभग आंसर हमारे नोट्स में आप लोग पा भी जाएंगे। तो अगर आप हमारे पेड नोट्स को परचेज करते हैं तो वहाँ पर आपको सारी चीज़ें पता भी चल जाएंगी, ठीक है। <clears throat> चलिए अब बात करते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर, जो कि मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट है और यूनिट एट से ऐसे क्वेश्चंस बनेंगे भी। गॉस थ्योरम हो गया, स्टोक्स थ्योरम हो गया, ग्रीन्स थ्योरम हो गया, ऐसे क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं कि state and prove Gauss theorem, ठीक है। तो गॉस थ्योरम का यहाँ स्टेटमेंट बताना और प्रूफ भी बताना है। अगर यह तीन घंटे का question paper होता तो यहाँ पर एक न्यूमेरिकल भी जरूर देखने को मिल सकता था, ठीक है। तो हमने इस question paper पर सारी चीज़ों की बात कर लिया है। आप सभी को मैं अपना WhatsApp number टेलीग्राम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा। आप लोग वहां पर WhatsApp पर मैसेज करेंगे तो आपको हमारी टीम कांटेक्ट करेगी और आपको बता दिया जाएगा कि आप हमारे पेड नोट्स को कैसे परचेस कर सकते हैं। इस वीडियो का पीडीएफ आप सभी को हम टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड कर देंगे, तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल और WhatsApp चैनल से ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक आप सभी को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यह वीडियो आप सभी को कैसा लगा, कितना यूजफुल है, ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। अगर आपके एग्जाम्स हो चुके हैं तो बताइएगा कि आपने कितने क्वेश्चंस को अटेम्प्ट किया था, और अगर आपके एग्जाम नहीं हुए हैं तो आप यह भी कमेंट करके बताइएगा कि आप इत-, इस question paper में से कितने क्वेश्चंस को ऑलरेडी तैयार कर चुके हैं, ठीक है। <clears throat> तो चलिए इस वीडियो को अब यहीं पर हम समाप्त करते हैं। उम्मीद करता हूँ सारी चीज़ें आपको समझ में आ चुकी होंगी। इस चैनल पर पहली बार आए होंगे तो ज़रूर सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो हम सब मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक पढ़ते रहिए, संघर्ष करते रहिए और सफल होते रहिए।